दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जब आप G S T R three B जब कभी भी फाइल करें तो उस केस में आपका जो थ्री बी का जो डाटा है, यानी कि वो जो उसमें आप I T C जब चेक करते हैं तो उस केस में जो डाटा उसमें ऑटो रिफ्लेक्ट होता है जब आप G S T R one file करते हैं और जी एस टी आर वन का ही data G S T R three B के अंदर आपको देखने को मिलता है। और इसके साथ ही टू ए यानी G S T R two A और टू बी इसका भी डाटा आपको G S T R three B जब आप फाइल करते हैं तो उसके अंदर आपको देखने को मिलता है। तो अब यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये मैंने अपना जो है जी एस टी का पोर्टल अभी लॉगिन किया हुआ है और मैं अपनी G S T R three B अभी फाइल करूँगा। तो इससे पहले मैंने एक वीडियो जो है आपको बनाई थी कि G S T R two A और G S T R two B के अंदर क्या डिफरेंस है। तो उसी को समझने के लिए मैं यहाँ पे आपको जो है रिटर्न टू डैशबोर्ड पे जाता हूँ और अब यहाँ पर जब है नवंबर मंथ की मैं बात कर रहा था, क्योंकि मैंने नवंबर मंथ का ही G S T R one file किया था और अब मैं G S T R three B उसी का फाइल कर रहा हूँ नवंबर मंथ का। तो इसके अंदर मैंने G S T R two A आपको बताया था और टू बी बताया था। तो टू बी के अंदर रिपोर्ट जनरेट नहीं हो रही थी, तो अब इसकी जो रिपोर्ट जनरेट हो चुकी है। जब मैंने आपको बताया था कि थर्टीन्थ जो होता है, यानी कि हर महीने की तेरह तारीख को रात को बारह बजे, यानी तेरह तारीख ख़त्म होती है और चौदह तारीख जब स्टार्ट होती है तो उस टाइम पे यहाँ पे पोर्टल पे टू बी का डाटा जो है अपडेट हो जाता है। तो अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे आज फोर्टीन दिसंबर है, यानी चौदह तारीख है, तो अब जब मैं इस पे व्यू पे क्लिक करता हूँ तो इसके अंदर आप देखेंगे कि ये पूरी की पूरी वो टेबल है, यानी टू बी। जब भी आप टू बी के अंदर चेक करेंगे तो हर महीने की चौदह तारीख को अगर आप इसको चेक करेंगे तो ये यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल आपको देखने को मिलती है। तो ये I T C जो होता है, यानी कि आपको जो इनपुट जो टैक्स क्रेडिट मिला है वो ये दिखाता है यहाँ पे इसके अंदर, ये जो G S T R four जो ए और फाइव के अंदर, G S T R three B के अंदर जब ये डाटा आप देखेंगे तो यहाँ पे इंटीग्रेटेड टैक्स ये जो है इसमें आपको I G S T amount show होता है, सेंट्रल टैक्स जो कि सी जी एस टी होता है और स्टेट टैक्स जो है यहाँ पे एस जी एस टी होता है। इसके साथ ही आप यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आ गया आई के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे फोर बी और ओब्लिक टू के अंदर जो आई जी एस टी है और ये सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स, ये जो अमाउंट आपको देखने को मिलता है ये क्रेडिट नोट के अमाउंट होते हैं, यानी कि मैंने जो है क्रेडिट नोट जो है यहाँ पे इशू किया था। अब आपने जो क्रेडिट नोट इशू किया वो अमाउंट नहीं है, यानी कि आपको क्रेडिट नोट का जो ये टैक्स अमाउंट जो आपको मिला है वो अमाउंट आपको यहाँ पे ये देखने को मिलता है। तो जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे अदर्स पे जब क्लिक करते हैं तो ये देखिए क्रेडिट नोट, यानी कि ये जो आपका बी टू बी इनवॉइस जो आपके जितने भी थे उन सब के जो क्रेडिट नोट का जो है ये टैक्सेबल वैल्यू यहाँ पे, टैक्सेबल वैल्यू नहीं टैक्स जो है यहाँ पे दिखाता है कि सेंट्रल टैक्स और ये स्टेट टैक्स, और ये इसके अलावा आईजीएसटी है जो कि अदर स्टेट जो होती है उसका ये आईजीएसटी अमाउंट क्रेडिट नोट आपको इशू होते हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। अब यही पूरा का पूरा डाटा यानी कि आपको जो किस मंथ के अंदर, नवंबर मंथ के अंदर मेरे को यहाँ पे जो है आईजीएसटी जो अमाउंट यानी क्लेम मुझे मिला पोर्टल पे वो है पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये, और सेंट्रल टैक्स यानी सीजीएसटी है चार हज़ार सात सौ छत्तीस रुपये, और यहाँ पे एसजीएसटी जो एसजीएसटी भी इतना ही सिमिलर है चार हज़ार सात सौ छत्तीस रुपये। तो यही अमाउंट आपको थ्री बी के अंदर देखने को मिलेगा। अब इसके अंदर ये क्रेडिट नोट का जो आईजीएसटी है और ये सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स, तो एग्जैक्ट यही फिगर आपको थ्री बी के अंदर देखने को मिलेगा। तो ये यहाँ पर टोटल अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो ऑन एन एवरेज मैं यहाँ पे लमसम मेरा जो है यहाँ पे एटीन थाउजेंड का यहाँ पे अमाउंट निकल के आता है कि मुझे नवंबर मंथ के अंदर अठारह हज़ार तक का मेरे को इसके अंदर क्लेम मिला। अब मैं वापस अगर बैक आता हूँ, अगर इसी समरी को अगर आप ये पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप करेंगे download to B summary PDF. तो पीडीएफ के अंदर भी आप इसको देख सकते हैं। इससे प्रीवियस वीडियो के अंदर भी मैंने आपको दिखाया था, वो G S T R two A की समरी थी। अब ये जो G S T R two B है इसकी भी समरी आपको इस तरह से देखने को मिलती है पीडीएफ फॉर्मेट के अंदर। और इसके साथ ही अगर आपको इसको एक्सेल फॉर्मेट के अंदर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप इसको डाउनलोड टू बी की एक्सेल फाइल के अंदर भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको इस तरह की फ़ाइल देखने को मिलती है। इसमें सबसे फर्स्ट नंबर पे होता है रीडमी। इसके अंदर जितनी भी सीट्स होती हैं उन सब के यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि बी टू बी जो सीट है आपकी, ये बी टू बी इसका क्या मतलब है। इसके अंदर आप देखेंगे बी टू बी के अंदर जितनी भी डिटेल्स होती हैं वो सारी की सारी आ जाती है। इसके अंदर टैक्सेबल अमाउंट भी आपको देखने को मिलता है कि कौन सी पार्टीज़ का आपको जो है कितना इनवॉइस अमाउंट है, उसमें आईजीएसटी कितना है और उसमें परसेंटेज कितना है उसका और टैक्सेबल अमाउंट कितना है, वो सारी की सारी डिटेल आपको इसके अंदर देखने को मिलती है। इसके साथ ही आपके क्रेडिट नोट के जो अमाउंट होते हैं वो भी आपको इसमें अंदर देखने को मिलते हैं, क्रेडिट नोट की जो वैल्यू होती है। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर की जो सीट है आपको उसके अंदर पूरी की पूरी गाइडलाइन दी गई है कि आप इसको अच्छे से स्टडी कर लें और उसी हिसाब से बाकी की सीट्स के अंदर का जो डाटा यहाँ पे आप उसको इजी वे में देख सकते हैं। तो इसे मैं अभी कर देता हूँ क्लोज़। ये आता है कि जब आप रिकन्सिलेशन बनाते हैं तो उस केस में ये डाटा आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसी बेस से आप अपना रिकन्सिलेशन तैयार करें G S T R two B से, ना कि टू ए से। अब मैं आ जाता हूँ वापस अपना जो है बैक टू डैशबोर्ड और अब यहाँ पर मैं आपको अपना इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेज़र दिखाता हूँ। तो सर्विसेज के अंदर लेज़र, लेज़र के अंदर इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेज़र। तो अभी मेरे इसके अंदर आप देखेंगे कि अभी तक मैंने जब तक थ्री बी में फाइल नहीं करूँगा, जब तक ये अमाउंट मेरा है बत्तीस हज़ार आठ सौ बहत्तर रुपये का मेरे को भी पोर्टल पे ये मेरा लेज़र बैलेंस है। तो बत्तीस हज़ार का लमसम ये मेरा अमाउंट है और एटीन थाउजेंड का मुझे अभी मिला है। तो लमसम टोटल ओवरऑल अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे मेरे को पचास हज़ार तक का जो मेरा अमाउंट है वो इसके अंदर पोर्टल पे अभी है। लेकिन जब मैं थ्री बी फाइल करूँगा तो इसमें से थोड़ा सा कुछ प्लस माइनस आपको देखने को मिलेगा। तो अब मैं वापस अपने आ जाता हूँ डैशबोर्ड पे और अब मैं जो है अपना है रिटर्न फाइल कर देता हूँ। यहाँ पे फाइल रिटर्न और नवंबर मंथ की मैं बात कर रहा था आपको, तो यहाँ पे मैं सर्च करूँगा और अब यहाँ पे मैं थ्री बी फाइल करूँगा। अब जैसे मैं यहाँ करता हूँ प्रिपेयर ऑनलाइन और नील की मैं अभी फाइल नहीं कर रहा, तो यहाँ पे आपको नो करना है। अगर आप नील फाइल करना चाहते हैं तो आप येस को सेलेक्ट करें और मैं करता हूँ नेक्स्ट। अब यहाँ पर जब भी आप क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे G S T R three B की जो टेबल होती है इसमें 3.1 के अंदर ए बी सी ई और 3.2 लाइबिलिटीज़ की जो है G S T R one, G S T R one file कर चुके हैं और उसकी समरी भी यहाँ पे आप देखेंगे कि जनरेट हो चुकी है। और इसी के साथ G S T R two B है, उसकी भी जो है स्टेटस वो भी जनरेट हो गई है और उसकी समरी भी जनरेट कर चुके हैं। इसके साथ जो होता है फोर ए के अंदर जो टेबल होती है उसकी भी यहाँ पे ये टोटल मतलब सारी की सारी ग्रीन होनी चाहिए और स्टेटस के अंदर आपके यस होना चाहिए। अगर जब तक ये कंप्लीट नहीं होती है तो आपका G S T R three B file नहीं हो पाएगा। तो अब यहाँ पे ये सारी की सारी जो है मेरी समरी जो है कंप्लीट है। अब मैं इसे कर देता हूँ क्लोज़। और अब यहाँ पर आपको टेबल नंबर 3.1 के अंदर देखेंगे तो जब ये मेरा आईजीएसटी यानी इंटीग्रेटेड जो टैक्स बनता है सात हज़ार चार सौ अड़चास, यानी कि अप्रोक्स इसके अंदर मेरा जो आईजीएसटी निकल के आता है, यानी कि ये मैंने जब G S T R one file किया था, ये वहाँ वो डिटेल है, उसके अंदर मेरा आईजीएसटी साढ़े सात हज़ार बन रहा है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जो 3.2 है इंटरस्टेट सप्लाई के अंदर टैक्सेबल वैल्यू जो मेरी निकल के आ जाती है तैंतालीस हज़ार की मैंने जो है उसके अंदर G S T R one के अंदर एंट्री की थी और उसके अंदर I G S T amount यहाँ पे साढ़े सात हज़ार लमसम शो कर रहा है ये।
अब इसके अंदर ये तो हो गया कि मुझे अब पोर्टल से इसको पे करना है और पे करने के साथ ही अब यहाँ पे एलिजिबल आईटीसी यानी एलिजिबल का मतलब होता है कि नवंबर मंथ के अंदर मुझे टोटल क्लेम कितना मिला पोर्टल पर। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मुझे जो क्लेम मिला था पाँच हज़ार छः सौ दो रुपये तो आईजीएसटी मिला, सेंट्रल टैक्स के अंदर दो हज़ार सात सौ तेईस रुपये मुझे मिला और स्टेट टैक्स के अंदर भी दो हज़ार सात सौ तेईस रुपये। तो यानी लमसम अगर मैं ओवरऑल अगर यहाँ पे देखता हूँ तो साढ़े पाँच हज़ार का मुझे आईजीएसटी मिला है और इसके साथ ही पच्चीस सौ पच्चीस सौ पाँच हज़ार यानी लमसम मेरे को जो इसके अंदर है ग्यारह हज़ार तक का मेरे को इसके अंदर नवंबर मंथ के अंदर जो है ये टोटल यानी कि इनपुट मैं ग्यारह हज़ार इसलिए आपको जैसे बता रहा हूँ, इससे पहले मैंने आपको एटीन थाउजेंड बताया था, लेकिन इसके अंदर क्रेडिट नोट का जो आप देखेंगे प्लस माइनस होने के बाद ये अमाउंट आपको देखने को मिल रही है। तो अब यहाँ पर जब मैं है सिस्टम की जो है समरी जनरेट करता हूँ तो इसको समझने के लिए भी मैं आपको दिखाता हूँ कि G S T R two B के अंदर जो डाटा था, यानी कि ये जो मेरे को अभी आप देखेंगे कि इसकी पूरी की पूरी मैं डिटेल आपको दिखाऊंगा। जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करने पर यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ऑल अदर आईटीसी है यानी पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये, ये यहाँ पे G S T R two B का डाटा है, यानी कि आई जी एस टी उसके अंदर आपने देखा होगा कि पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये था। और इसके अंदर ये जो होता है सेंट्रल टैक्स है सी जी एस टी और ये स्टेट टैक्स है एस जी एस टी। इस अमाउंट को आप चेंज भी कर सकते हैं, बट मैं अभी यहाँ पे चेंज नहीं कर रहा क्योंकि मेरा डाटा यहाँ पे एक्यूरेट है। अभी यहाँ पे जो अभी ये क्रेडिट नोट था, अब क्रेडिट नोट का जो अमाउंट है ये देखिए, ये क्रेडिट नोट की जो अमाउंट है ये इसमें से लेस होंगे, यानी कि आपको जो टोटल मिला क्लेम पाँच हज़ार आठ सौ, उसमें से क्रेडिट नोट का जो अमाउंट है वो लेस हो जाता है और लेस होने के बाद में फाइनल अमाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। इसी तरह से टोटल यहाँ पे जो है स्टेट टैक्स यानी कि जो सेंट्रल टैक्स होता है उसमें से भी ये लेस होगा और लेस होने के बाद में जो एग्रीगेट वैल्यू निकल के आ जाती है वो यहाँ पे आ जाता है, ये इस टेबल के अंदर सी के अंदर यानी कि ए माइनस बी, तो इसमें से लेस होने के बाद में ये आपका कंप्लीट समरी दिखाता है। और ये जो अमाउंट है, ये, ये वाला जो आप अमाउंट देख रहे हैं आईजीएसटी और सीजीएसटी और एसजीएसटी, ये टू बी की जो टेबल थी उसमें जो अमाउंट आपने देखा वही आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और यहाँ पे ये फाइनल है, मैं अभी यहाँ पे किसी भी तरह का कोई चेंजेस नहीं कर रहा हूँ और इसे मैं कर देता हूँ कन्फर्म। और कन्फर्म करने के साथ ही अब मैं इसकी कर देता हूँ सिस्टम जनरेटेड समरी थ्री बी।
ये इसकी समरी जो है ये जनरेट हो गई है इसकी। और यहाँ पर आप देखेंगे कि टोटल जो होती है टैक्सेबल वैल्यू अब यहाँ पे अगर है चौबीस हज़ार नौ सौ चौदह हो गई है। और यहाँ पे इंटीग्रेटेड टैक्स जो आप देखेंगे सात हज़ार चार सौ अड़चास रुपये। और ये स्टेट वाइज आपको इसके अंदर समरी देखने को मिल जाती है, क्योंकि ये जो वैल्यू यहाँ पे आप देखेंगे कि चौबीस हज़ार का जो लेस हुआ है, ये क्रेडिट नोट जो इशू हुए थे उसमें से लेस करने के बाद में जो ये वैल्यू निकल के आ जाती है वो यहाँ पे शो कर रहा है। और इसी के अंदर ये स्टेट वाइज आप समरी देखते हैं जो भी आपने जी एस टी आर वन के अंदर जो फाइल की है। अब यहाँ पर इस समरी को मैं क्लोज़ कर देता हूँ और अब मैं इसको कर देता हूँ वापस रिफ्रेश करता हूँ मैं यहाँ पे, और यहाँ पे मैं करता हूँ प्रोसीड। तो यहाँ पे अभी मुझे थोड़ा सा दोबारा लॉगिन करना होगा, मैं दोबारा लॉगिन कर लेता हूँ। अब वापस जाता हूँ रिटर्न डैशबोर्ड, और अब यहाँ पर आपको अगर प्रीव्यू अगर आप देखना चाहते हैं तो प्रीव्यू देख सकते हैं, और इसको साथ ही सेव GSTR 3B अगर आप करना चाहते हैं तो वो सेव कर सकते हैं, या डायरेक्ट आप यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट भी कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ प्रोसीड टू पेमेंट, और अब इसके अंदर आप देखेंगे कि टोटल यहाँ पे जो है आई जी एस टी अमाउंट आ गया, इंटीग्रेटेड स्टेट टैक्स आ गया, और आने के बाद में अभी यहाँ पे आपको किसी भी तरह के कोई भी चेंजेस आपको नहीं करने हैं, और यहाँ पे आपको सीधा सा कर देना है make payment slash post credit to ledger, आपको इस पर क्लिक करना है और येस पे आपको क्लिक कर देना है। ऑफसेट यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है ओके। और अब ये जो फाइनल जो समरी आप देखते हैं कि यहाँ पे जो आईजीएसटी अमाउंट निकल के आ जाता है वो ये है, और इसके अंदर यहाँ पर आप देखेंगे कि अदर जो होता है कि रिवर्स चार्ज हुआ है यहाँ पे सात हज़ार चार सौ अड़चास रुपये, और इसके बाद ये जो आईजीएसटी अमाउंट है यहाँ पे आपको ये देखने को मिलता है पाँच हज़ार छः सौ दो, और इसके अंदर सेंट्रल टैक्स एक हज़ार आठ सौ छियालीस रुपये आपको देखने को मिलते हैं। तो अब इसमें जो है सेंट्रल टैक्स आपको देखने को मिल रहा है, स्टेट टैक्स आपको इसमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको किसी भी तरह का कोई भी चेंजेस आपको नहीं करना है और डायरेक्ट आपको यहाँ पे करना प्रोसीड टू फाइल। अब यहाँ से मैं ले लेता हूँ ईवीसी।
अभी ओटीपी अगर आपको रिसीव होता है वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। और अब यहाँ पर जो है मैंने अपनी G S T R three B file मेरी हो चुकी है। और अब मैं जब बैक जाता हूँ, अब बैक जाने पर मैं डैशबोर्ड पे चला जाता हूँ वापस फाइनल पे, और अब मैं आपको अपना जो लेज़र है वो दिखाता हूँ। सर्विसेज, सर्विसेज के अंदर लेज़र, लेज़र के अंदर इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेज़र। तो अब ये अमाउंट आप देखिए कि पहले बत्तीस हज़ार आठ सौ का अमाउंट था और अब यहाँ पे वो अमाउंट बढ़ चुका है और यहाँ पे हो चुका है छत्तीस हज़ार चार सौ चौहत्तर रुपये। तो इसके अंदर आप देखेंगे कि लमसम चार हज़ार तक का जो अमाउंट है इसके अंदर इंक्रीज़ हुआ है। और ये जो अब नेक्स्ट मंथ के अंदर जब मैं अपनी G S T R one और थ्री बी जब फाइल करूँगा तो इसके अंदर वो भी प्लस माइनस आपको देखने को मिलता है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपना G S T R three B कभी भी फाइल करें तो कुछ ऐसी बेसिक जो इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ में शेयर करनी चाहिए थी वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।